Hello and welcome friends, welcome to pharma वेदा ग्यान, तो नई वेकिंसी एम्स में निकली है, जो कि गौर्वर्मेंट वेकिंसी रहेगी, जिसमें की असिस्टेंट अड्मिस्टेटिव आफिसर, एक्जिक्यूटिव आसिस्टेंट जूनियर अड्मिस्टेटिव आफिसर और आफिसर असिस्टेंट की य तो ये जो notification है आपको latest notification है AIMS CRE में जो है आपका 2024 का ये notification रहेगा तो इसमें हम detail पर बात करेंगी कितनी post ए कहां पर हैं क्या qualification है क्या syllabus है किस तरीके से आपको preparation करनी चाहिए क्योंकि सबसे important जो इसमें रहता है वो CCS rules जो हैं government rules जो है पूछे जाते हैं तो उनके बारे में हम आपको detail पर update provide कराएंगे कि कहां से आपको preparation करनी चाहिए किस तरीकी के question जो है पूछे जाते हैं तो ये जो notification है आपको अभी official website में नहीं देखेगा क्योंकि अभी officially ये launch नहीं हुआ है लेकिन बहुत जल्द आप जो है AIMS की website में देख पाएंगे तो अभी हम discuss करेंगे कौ hospital रहते हैं वहाँ पे भी आपको vacancy देखने को मिलेगी तो ये जो vacancy हैं आपकी all India basis पर है इंडिया के किसी भी कोने से आप लोग apply कर सकते हैं तो age limit आप लोग देख सकते हैं जैसे पहली post आपकी assistant NS की है तो इसमें जो है ये आपका AIMS बिलासपुरु में है और जो age रहेग next session आपको मिलेगा age में तो जो आपकी qualification है वो graduate होना चाहिए किसी भी stream से इसके बाद जो next post आपकी रहेगी administrative assistant officer की तो ये जो post रहेगी इसमें जो qualification आपको चाहिए minimum वो graduation आपकी होनी चाहिए सांथ में अगर आपके पार desirable ये रहेगा अगर आपने MBA करा है PG diploma in management करा है तो आप जो है इसके लिए apply कर सकते हैं अगर आपने plain degree भी करी है तब भी आप इसके लिए eligible रहेंगे ठीक है इसके सांथ है आपको knowledge of government rules and regulation होना चाहिए और आपका computer में जो है आपकी knowledge होनी चाहिए इसमें किसी भी प्रकार का experience वगेरा नहीं मागा गया है कोई भी आपस computer का certificate नहीं म form को आप apply करेंगे preparation करेंगे तो सबसे important जो इसमें रहता है वो government rules and regulations जो है रहते हैं इसी के basis पर आपका जो है selection होगा क्योंकि ये जो post है काफी अच्छी है level 7 की post है इसमें pay scale भी काफी अच्छा है और officer rank की ये post रहती है promotion भी इसमें काफी जल्दी जो होता है next इसके बाद य नाकपूर में आपको दिख जाएगा पटना aims में आपको दिख जाएगा ये सभी aims की है राइपूर में दिख जाएगा बीबी नेगर में executive assistant की है तो इसमें जो qualification रहती है वो सिर्फ graduation और computer की knowledge होनी चाहिए ठीक है level 6 की ये post रहती है इसके सांथ यहाँ पर आप देखें तो इसमें प्लेन आपका graduation और आपका computer की knowledge तो ये सभी post आपको level 6 की दिखेंगी age limit सभी में common है 21 से 30 years तक general category के लिए और OBC के लिए 3 years का relaxation मिलेगा ठीक है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं office assistant की भी post आपको दिखेंगी level 6 की आप लोग यहाँ पर देख पाएंगी तो पोस्टों के बाद करें कौन-कौन से aims में कितनी पोस्टे हैं वो आप लोग देख सकते हैं तो इसमें जो है सबसे पहले आपकी assistant NS की बिलासपूर में जो है एक पोस्टे दिखेंगी इसके साथी administrative officer की भोपाल में दो पोस्टे हैं देन इसके बाद बीबी नगर में एक पोस्टे नापपूर में दो पोस्टे हैं जो की सारी पोस्टे आपकी unreserved category में रहेंगी ठीक है जादे तर पोस्टे सभी unreserved category में आपको मिलेंगी इसके बाद राइपूर में है तो टोटल जो है आपकी administrative officer की जो है आठ पोस्टे आपको देखेंगी सभी पोस्टे आपको unreserved category में हैं तो किसी भी प्रेकार का reservation जो है इसमें provide नहीं होगा इसके बाद executive assistant के post रहेगी तो ये number of post जो है एक post आपको दिखेगी इसके साथ भी आपका भटिंडा में एक post है भुवनेश्वर में जो है दो post है और आपकी कल्याणी में जो है चार post है जिसमें की दो post है OBC की है दो unreserved है देन इसके बाद पटना में जो है सबसे ज़्यादे post है junior administrative officer की जिसमें की total number of post जो है seven है जिसमें की five post unreserved है एक post SC की है देन इसके बाद राइबरेली में जो है एक post आपको मिलेगी राइपूर में जो है आपका physical handicap की दो post है रहेंगी इसके साथ गुहार्टी में भी आपको notification देखेगा तो इसमें आपकी एक post मिलेगी जो की junior assistant NS की रहेगी देन इसके बाद office assistant की जो है दो post है जम्मू में आपको मिलेंगी तो ये number of post हैं तो ये notification जब आएगा तो कुछ post है इसमें बढ़ भी सकती है तो official notification जैसे ही आपको देखेगा तो उसमें कुछ post आपको changes देखने को मिलेंगे कुछ post हैं बढ़ भी सकती है तभी इसमें जो है डीले हो रहा है notification का लेकिन ये expected post हैं अपने देख लिए होंगी exam pattern की बात करें तो CBT mode में ये exam conduct कराया जाएगा जिसमें की 100 minutes का आपको duration मिलेगा 100 questions जो है इसमें रहेंगे जिसमें की 75 marks के जो है subjective domain subject से question रहेंगे तो वो topic भी हम discuss करेंगे कौन कौन से topic रहेंगे और 25 marks का जो है आपका general knowledge attitude और computer knowledge के questions बनेंगे तो ये जो है आपका syllabus रहेगा इसके साथ ही जो है आपका जो medium रहेगा examination का वो Hindi और English दोनुमें bilingual रहेगा इसके साथ ही जो fourth point है आपको यहां पर देखेगा aims जो है reserve the right to divide question paper in section of fixed duration तो aims के पास right है कि वो खुद से अपना question paper जो है किसे रहेगा जो common paper आपका रहेगा 25 marks का ये जो आप देख रहे है 25 marks का ये Hindi और English दोनुमें आएगा इसके साथ ही यहां पर आप देखें जो standard रहेगा वो 10th और आपका 12th तक का standard आपको देखने को मिलेगा then इसके बाद जो domain subject रहेगा जो कि 75 marks का है तो वो किस तरीके से रहेगा वो सिर्फ English mode में ही आपका आएगा इस चीज का आप लोगों को धियान रखना है तो ये जो आपका specific technical domain knowledge है वो आपको English mode में ही देखने को मिलेगा इसके साथ ही इसमें कोई भी request नहीं की जाएगी कि जो आपका domain subject है उसका जो medium है उसको change किया जाना चाहिए इससे पहले भी काफी जो है विवाद हुआ था कि आपका जो domain subject का medium है उसको हिंदी में भी होना चाहिए लेकिन जो आपका medium है वो सिर्फ और सिर्फ English mode में ही रहेगा इसमें किसी भी प्रकार की जो है negative marking नहीं मिलेगी ठीक है negative marking नहीं है then इसके बाद एक number जो आपको सही answer करने में मिलेगा तो ये जो है general syllabus रहेगा इसके साथी जो है qualifying marks 40% है general और EWS 35 OBC 30% SC and ST category तो question paper हम देखेंगे जो आपका previous syllabus है वो किस देखेंगे से रहा था so exam pattern की बात करें तो previous pattern जो रहा था इसमें आपके कौन-कौन से topic रहेंगे तो ये जो आपका रहेगा junior administrative officer, office assistant, NS और आपका executive assistant तो ये सभी के लिए जो है common paper रहेगा तो इससे पहले जो question paper रहता था जिसमें की general topic आपका 40 marks का और जो domain रहता था वो 40 marks का रहता था लेकिन अब जो है इसमें कुछ changes आपको देखने को मिल सकते हैं percentage में वैसे जो fourth point दिखा गया है कि aims के पास right है वो अपने हिसाब से जो section का division है वो कर सकता है तो इसमें आपको जो general topic दिखेंगे यहाँ पर domain में और जो आपके subjective जो आपका domain subject है जो कि आपका 40 marks यहाँ पर लिख रहा है लेकिन जो आपका domain है वो क्या-क्या topic आपको देखने को मिलेंगे जो कि सिर्फ और सिर्फ English mode में रहेंगे तो यहाँ पर आपको general administration देखेगा CCS rules देखेगा FR देखेगा SR देखेगा और basic computer तो basic computer आपको देखना है financial rule आपको देखना है इसके साथ ही आपको general administration के सभी rules जो हैं देखने को मिलेंगे ठीक है तो इसके अंदर भी काफी sub-topic आपको मिलेंगे तो उसके बारे में हम discuss करते हैं क्या-क्या topic आपको देखने को मिलेंगे लेकिन जहां तक लग रहा है कि जो आपका 75 marks का है जो आपका subjective है और जो 25 marks का है तो aims अपने हिसाब से decide कर सकता है या तो 40-40% कर सकता है या same as it is 75 और 25 का ratio लेके exam conduct करा सकता है देखें क्या pattern रहा था तो इसका भी pattern same आपको देखने को मिलेगा जैसा executive assistant और junior जो आपका assistant officer की post है तो उसमें भी आपको domain subject देखेगा और आपका Hindi English जो है comprehensive भी जो है इसमें आपको देखने को मिलेगा तो ये previous pattern है लेकिन जो आपके topic रहेंगे वो same आपको देखने को मिलेंगे जो domain है main आपका domain subject है general topic भी आपको देखेगा general में आपका general questions मिलेंगे लेकिन जो आपका domain subject रहेगा जिसमें कि आपको general administration के question देखेंगे जो कि सिर्फ English mode में ही आपके आएंगे और इसमें आपके general administration हो गया CCS rules हो गया FR हो गया SR हो गया और basic computer के questions आपको मिलेंगे तो ये कुछ topic आपको देखने होंगे इसके अंदर भी sub topic जो हैं रहते हैं तो कौन-कौन से sub topic का आपको देखने को मिलेंगे उसके बारे में हम discuss करेंगे so post जो आपकी रहेगी assistant administrative officer हो गया इसके साथ ही junior administrative officer हो गया और आपका executive officer की जो post रहेगी assistant की जो post रहेगी इसमें आपकी जो qualification और जो domain subject है वो आपको same देखने को मिलेगा तो इसमें आपको सबसे पहले central government rules में जो topic आपके रहेंगे CCS leave rule आपको देखेगा CCS conduct rule देखेगा GFR देखेगा type of correspondence, general knowledge about IPC, CRPC, CPC, CAT, high code, RTI Act ये काफे important रहता है establishment, reservation, roaster, LTC training जो आपका traveling allowance रहता है वो किस तरीकिस रहेगा तो ये जो है काफे important जो है topics आपके लिए रहेंगे तो इन topics को आपको देखना होगा इसके साथ ही अगर आप इसकी preparation करना चाहते हैं तो आप जो है हमारा codes भी join कर सकते हैं जिसमें कि हम आपको syllabus के according previous year question paper, notes और study material जो है provide कराएंगे तो यहाँ पे जो है whatsapp number देख रहा होगा तो इस number पे आप हमें whatsapp कर सकते हैं course की जो fees रहेगी वो one time fees रहेगी जो की four double line रहेगी यह जो है fees अप से ली जाएगी जिसमें कि आपको पूरा guidance प्रोवाइट कराए जाएगा इससे पहली भी हमने 2023 में जो है पूरा aims में जो vacancy निकली थी जो आपका assistant administrative officer, junior administrative officer की तो सभी vacancy के बारे में detail पर guidance आपको प्रोवाइट कराए थी जो topic आपका रहेगा CCS leaf rule 1972 जिसमें कि general rule part 1 रहेगा central civil service leaf rule यह रहेगा तो इसमें जो है आपको पूरी PDF format में जो है notes प्रोवाइट होंगे जिसमें कि आपके जितने भी important आपके CCS rule के question paper रहते हैं किस type के questions पूछे जाते हैं तो वो हम आपको provide कराएंगे किस तरीके से आपको preparation करना चाहिए Hindi और English दूनु mode में जो है आपको question जो है provide कराएंगे और जो sort form रहती है मतलब जो notes की sort form रहती है अगर आप इसको briefly पढ़ेंगे तो काफी lengthy यह रहता है तो sort note में जो है आपको इसका पूरा PDF format में जो आपको provide कराएंगे इसके सांती जो आपका syllabus है उस हिसाब से आपको जो है notes मिलेंगे previous year question paper मिलेंगे mock test मिलेंगे और जो previously conduct हुए हैं आपके administrative officer की vacancy की question paper है वो भी आपको available कराएंगे तो यह जो है previous year question paper रहेगा जो की assistant administrative officer का है तो अभी तक जितने भी aims ने exam conduct कराएंगे assistant administrative officer के या फिर junior administrative officer के सभी के previous year question paper आपको जो है provide कराएंगे जो की PDF format में जो है रहेंगे ठीक है तो उसकी पूरी PDF आपको मिलेंगे कैसे question जो है रहेंगे general question किस तरह के से रहेंगे subjective question किस तरह के से रहेंगे अगर आप यहाँ पर देखें तो यहाँ पर आपको central secretary manual of office procedure तो office procedure जो topic है वहाँ से आपको questions देखने को मिलेंगे इसके साथ ही आपका जो general financial rule 2017 है वहाँ के question भी आपको दिखेंगे ठीक है तो general financial rule के question दिखेंगे इसके साथी fundamental rule of service is related with general condition of service तो यह जो है कौन-कौन से amendment act है कौन सा chapter में जो है यह rule आपको देखेंगे तो वह आपको देखना होगा इसके साथी central service जो rule है 1964 तो इसमें जो है कौन-कौन से restriction regarding marriage है तो वो आपको याद करने होंगे तो इसको याद करने का जो sort form है उसके लिए sort notes जो है provide कराएगे है तो वो आप लोग देखें तो उसमें आपको पूरी guidance मिलेगी काफी helpful हुआ आपके लिए notes रहेंगे और किस तरीके से आपको preparation करनी चाहिए उसके पूरी pdf जो है आपको मिलेगी तो आप हमसे जो है join हो सकते हैं यहाँ पे आपको whatsapp number दिख जाएगा इस number पे आप हमें whatsapp कर सकते हैं सारी details हम आपको provide कराएगे जिसमें कि आपको application का link मिलेगा वहाँ पे आपको पूरे जो है notes previous question paper और जो है study material जो है pdf format में मिलेगा तो इसमें जो है आप लोग join हो सकते हैं और form भनना जो है start होगा वो expected November में आपको form इसके दिख जाएगे अक्टूबर या November तक form दिख जाएगे और आपका exam जो है December last week तक आपका exam conduct हो जाएगा तो preparation करते रहेगे कोई भी update रहेगा वो हम आपको provide करा दिंगे मिलते है next video में तब तक ये लिए बाबाई